Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, learning in PLC में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं PLC Program नंबर सिक्स। तो फ्रेंड्स, जो हमारी प्रोग्रामिंग सीरीज चालू हो चुकी है उसमें सिक्स नंबर का प्रोग्राम हम देखेंगे। इससे पहले मैं पांच प्रोग्राम आपको बता चुका हूँ। एक चीज़ और बताना चाहूँगा फ्रेंड, जो आज का जो प्रोग्राम है अभी तक सभी प्रोग्राम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कॉन्सेप्चुअल है, because इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं फ्रेंड, जो प्रीवियस हमारे पांच प्रोग्राम हैं उन सभी के कॉन्सेप्ट हम इसको उन सभी कॉन्सेप्ट को हम इसमें यूज़ करेंगे। तो थोड़ा प्रोग्राम लेंदी होने वाला है और डायरेक्ट अगर आप इसी Video को चेक कर रहे हो फ्रेंड तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकती है, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको सही से समझा सकूं इस प्रोग्राम को। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप हम चलेंगे। और इसके साथ मैंने सभी प्रीवियस प्रोग्राम को डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, थोड़ा भी प्रॉब्लम आए तो आप उनको भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, सबसे पहले हम समझते हैं अपने क्वेश्चंस को, क्योंकि क्वेश्चन की कंडीशन समझ, समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक है, क्वेश्चन को देखते हैं फ्रेंड। क्वेश्चन में बोला हुआ है पुश बटन है कोई हमारा वन, अगर हम इसको प्रेस करते हैं हमारी मोटर और रेड लैंप ऑन हो जाता है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड, सिंपल सी कंडीशन बताई हुई है इसने। उसके बाद इसने बोला हुआ है अगर हम पुश बटन टू को प्रेस करते हैं तो हमारा पंप ऑन हो जाता है, ग्रीन लैंप ऑन हो जाता है। ठीक है, अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो रेड लैंप हमारा ऑन था पुश बटन वन प्रेस करने के बाद, अब वो वाला रेड लैंप हमारा ऑफ हो चुका है। ये देखिए ऑफ का निशान है, ये आपका ऑन होता है, ये आपका ऑफ का है। उसके बाद हमने क्या किया है, पुश बटन थ्री को प्रेस किया है। अब इस थ्री को जैसे ही प्रेस करते हैं हमारी मोटर पहले ऑन थी वो अब ऑफ हो जाएगी। सिमिलरली ग्रीन लैंप हमारा ऑन था वो भी ऑफ हो जाएगा। बट अब कंडीशन एक और आ चुकी है, पुश बटन थ्री को जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो रेड लैंप आपका ऑफ हो चुका था वो अब ऑन हो जाएगा। चलिए ठीक है, तीन कंडीशन हो गई। और फाइनल में बोला हुआ है फ्रेंड, अगर आप पुश बटन पी बी फोर को प्रेस करेंगे तो सभी आपकी ऑफ हो जाएंगे, जो भी मतलब चल रहा है, या मोटर चल रही है या फिर रेड लैंप चल रहा है, वो सभी आपके ऑफ हो जाएंगे। चलिए फ्रेंड, क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है वो तो हमने समझ लिया है। अब हम इसको ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पावर लाइंस ड्रॉ करेंगे, जो हम रेल भी बोलते हैं जिन्हें हम। लेंदी होने वाला है फ्रेंड थोड़ा प्रोग्राम, ठीक है। तो ये मैंने पावर लाइंस को ड्रॉ कर लिया है। चलिए, तो सबसे पहली कंडीशन क्या बोली है उसने, आप पुश बटन वन को प्रेस कीजिए, इसको भूल जाइए पीबी फोर वाली कंडीशन को। अभी आपको ये तीन कंडीशन देखना। क्वेश्चन बोला है हमने पुश बटन वन प्रेस किया, मोटर हमारी ऑन हो गया, रेड लैंप हमारा ऑन हो गया है। चलिए अब हम ड्रॉ करते हैं। ये मैंने कोई इनपुट लिया, इसका एड्रेसिंग मैंने कर दी है इनपुट जीरो से जीरो। इससे क्या हो रहा है फ्रेंड, हमारी मोटर ऑन हो जाती है। ये लीजिए, ये मैंने आउटपुट कनेक्ट कर दिया यहाँ पे, आउटपुट का एड्रेस मैंने मान लिया आउटपुट जीरो से जीरो। ये एड्रेस आपको जो सोच रहे हो कोई भी आप एड्रेस दे सकते हो, क्योंकि हमने यहाँ पे एड्रेस दिया नहीं है कि पुश बटन के लिए हम क्या यूज़ करें, तो PLC के अंदर होते हैं आउटपुट जीरो से जीरो, आउटपुट जीरो से वन, आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद हम इसे होल्डिंग प्रोवाइड करा देंगे। होल्डिंग के लिए आउटपुट का हम एड्रेस यूज़ कर लेंगे।
ये मैंने कनेक्ट कर दिया और आउटपुट का एड्रेस है आउटपुट जीरो से जीरो। साथ ही मैं इनके कमेंटिंग भी देता जाता हूँ फ्रेंड, ताकि आप कंफ्यूज ना होएं। ये मोटर है, M O T O R, motor हमारी ऑन हो चुकी है। ये पुश बटन वन है, तो आई जीरो से जीरो मैंने क्या माना हुआ है, पुश बटन वन, तो पी बी वन यहाँ मैंने कनेक्ट लिख दिया है। जैसे आपने पी बी वन प्रेस किया आपकी मोटर ऑन हो चुकी है। साथ ही हमने उसको होल्डिंग प्रोवाइड कर दी है। उसने एक कंडीशन और बोली हुई है, उसमें बोला है पी बी आप वन प्रेस करोगे रेड लैंप भी ऑन हो जाएगा। चलिए इसको भी ड्रॉ करते हैं। यही मैंने इनपुट लिया और साथ में मैंने यहाँ आउटपुट कनेक्ट कर दिया। इसका एड्रेस हो जाएगा जीरो से वन। ये क्या चाहिए आपकी रेड लैंप, तो यहाँ पे रेड लैंप हमने कनेक्ट कर दिया। इसको होल्डिंग प्रोवाइड, इसका पहले एड्रेस लिख दीजिए, इनपुट जीरो से जीरो, क्योंकि पुश बटन एक ही है, इनपुट जीरो से जीरो। होल्डिंग मैंने इसकी यहाँ से दे दी है फ्रेंड, ये होल्डिंग दे दिया। और एड्रेस क्या होगा होल्डिंग का, होल्डिंग का इसका एड्रेस आ जाएगा आउटपुट जीरो से वन। ठीक है, पहली कंडीशन हमने ड्रॉ कर ली है। उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड, हम अपनी अगली कंडीशन में पहुंचेंगे। अगली कंडीशन बोल रही है हमारी, जैसी आप पुश बटन टू को प्रेस करोगे पंप आपका ऑन हो जाएगा। चलिए हम पुश बटन टू प्रेस करते हैं। जब तक कमेंटिंग में एक बार और दे देता हूँ जो भी रह गई है। ये रेड लैंप हो गया आपका, ये पुश बटन वन ही है जो ऊपर मैंने दिया हुआ है, ये पी बी वन है आपका। ठीक है, अब हम पी बी टू यूज़ करेंगे। जैसे इसको मैं प्रेस करूंगा आपका पंप ऑन हो जाएगा। चलिए ये मैंने यहाँ से एक इनपुट कनेक्ट किया और इस इनपुट से क्या हो रहा है हमारा आउटपुट में पंप ऑन हो रहा है। इसके एड्रेस में मैंने दे दिया आउटपुट जीरो से टू। क्या ऑन हो रहा है, पंप, कोई वाटर पंप होगा वो हमने ऑन कर दिया है। ठीक है, और इसका मैंने एड्रेस दे दिया आई जीरो से वन। ठीक है, और इसके लिए हमने होल्डिंग प्रोवाइड करा दिया यहाँ से। होल्डिंग का तो कॉन्सेप्ट आप समझ ही गए हो, हर हर जगह यूज़ करते ही हैं। क्या एड्रेस होगा इसका, पंप की होल्डिंग हमने यहाँ से दे दी है आउटपुट जीरो से टू। चलिए इतना हो गया। और नंबरिंग भी करता चलता हूँ मैं। ये हो गई आपकी जीरो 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 रंग हो गई, ये जीरो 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 वन रंग हो गई, ये जीरो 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 टू नंबर की रंग हो गई। अब आएगी जीरो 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 थ्री, तो यहाँ जगह नहीं है, मैं इसको कंटिन्यू कर रहा हूँ यहाँ पर।
ये सेकंड पेज आ गया अपना PLC के लिए। ठीक है फ्रेंड, तो ये हो गई हमारी यहाँ पे मान लीजिए जीरो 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 थ्री। अब क्या कह रहा है वो, जैसे ही आप पी बी टू को प्रेस करोगे पंप आपका ऑन हो चुका है, साथ ही में आपका ग्रीन लैंप भी ऑन होना चाहिए। ठीक है, ये रहा हमारा पी बी टू, पंप के साथ साथ हमने ग्रीन लैंप के भी ऑन करा दिया है। इसका आउटपुट ले लिया मैंने, आउटपुट जीरो से थ्री, कमेंटिंग इसका डाल देते हैं ग्रीन लैंप। ठीक है फ्रेंड, और ये हमारा पी बी टू था आई जीरो से वन, तो ये मैंने इसका लिख दिया P B two. P B two से पंप ऑन हुआ, सिमिलरली पी बी टू से ग्रीन लैंप ऑन हुआ, ये भी पी बी टू है। तो ये पी बी टू और ये भी पी बी टू, तो इसी का ही मैं एड्रेस डाल दूंगा आईपुट इनपुट जीरो से वन। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक हम आ चुके हैं। अब कंडीशन आ रही है, ये क्या कह रहा है, जो रेड लैंप आपका ऑन हो चुका था वो अब ऑफ हो गया है। चलिए अब ये समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने पुश बटन वन प्रेस किया, मोटर ऑन हो गई। पुश बटन वन प्रेस करने से ही हमारा रेड लैंप ऑन हो चुका है। अब ये रेड लैंप हमारा ऑन है, अब हमें इसे ऑफ करना है। तो ऑफ करने के क्या करूंगा मैं, ये ग्रीन लैंप मान लो या फिर पंप का किसी एक का भी एनसी हम यूज़ कर लेंगे। यहाँ पर मान लीजिए मैंने ग्रीन लैंप का कर लिया, ग्रीन लैंप ये रहा, इसकी एड्रेसिंग का हम यहाँ पे एनसी यूज़ कर लेंगे, सिंपल। ये लीजिए, मैंने एनसी कनेक्ट कर दिया रेड लैंप को ऑफ करने के लिए, ये एनसी है और आउटपुट जीरो से थ्री, समझ लो ना। तो जैसे ही आप इसे ऑन करोगे ग्रीन लैंप आपका ऑन हो जाएगा, उस कंडीशन में ये एनसी एनओ बन जाएगा। जैसे ही ये आपका एनओ बन जाएगा तो ये रेड लैंप आपका ऑफ हो जाएगा, क्योंकि सप्लाई ऐसे जा रही थी। एनओ बनने के बाद आगे सप्लाई जा नहीं पाएगी, क्योंकि एनओ तो आप जानते हैं ना, ये इस तरह का एनओ रहता है, आगे सप्लाई नहीं जा पाएगी। चलिए, और इसमें हम होल्डिंग देना भूल गए हैं, इसको होल्डिंग भी प्रोवाइड कर दीजिए। होल्डिंग का वही कॉन्सेप्ट है सिंपल सा, जो ग्रीन लैंप है आप उसी का एड्रेस यूज कर लेंगे, आउटपुट जीरो से थ्री। इतना काम हमारा हो चुका है फ्रेंड। अब आते हैं हम अपने अगली कंडीशन पे, पुश बटन थ्री की कंडीशन। जैसे आप पुश बटन थ्री को प्रेस करोगे मोटर आपकी ऑफ हो जाएगी। अभी हमारी मोटर ऑन है क्योंकि हमने पुश बटन वन प्रेस किया था। ठीक है, सिंपल है तो बहुत ही ज़्यादा। सीधे आप क्या यूज़ करेंगे, कोई भी एक एड्रेस ले लीजिए। मान लीजिए अभी तक हम इनपुट वन हमने यूज़ कर लिया है, अब हमें क्या करना है, मोटर को ऑफ कराना है। तो मान लो मैंने ये ले लिया एक और एनसी, सीधे कनेक्ट कर दिया। इसका एड्रेस मान लो आप कोई भी आई जीरो से थ्री। तो अभी क्या हो रहा है आपका, पुश बटन वन करने से प्रेस मोटर ऑन थी, लेकिन जैसे ही आप पुश बटन थ्री को प्रेस कर दोगे ये एनसी आपका एनओ बन जाएगा, आगे सप्लाई नहीं जा पाएगी तो मोटर ऑफ हो जाएगी। और यही कॉन्सेप्ट हम करेंगे ग्रीन लैंप के लिए। तो ये ग्रीन लैंप ऑन था तो मैं यहाँ भी कनेक्ट कर दूंगा एनसी पुश बटन थ्री का।
वही एड्रेस हो जाएगा इनपुट जीरो से थ्री। तो इसकी कमेंटिंग हम दे देते हैं। ये हो गया आपका पुश बटन थ्री, ये हो गया आपका पुश बटन थ्री। चलिए फ्रेंड, इतना हो चुका है, लेकिन एक चीज़ और बची हुई है इसमें। पुश बटन थ्री को जैसे आप प्रेस करोगे, मोटर और ग्रीन लैंप तो ऑन हो, ऑफ हो ही रहा है, लेकिन रेड लैंप ऑन हो रहा है इस बार। पुश बटन टू से जो वो ऑफ हो गया था उसे अब हमें ऑन करना है। तो यार एक कॉन्सेप्ट मैं आपको बता चुका हूँ कि जब भी आपको ऑन करना होता है आप पैरेलल में कनेक्ट करते हो, जब भी आपको ऑफ करना होता है तो आप सीरीज में कनेक्ट करते हो। जैसे ये ग्रीन लैंप आपको ऑफ करना था तो हमने सीरीज में पुश बटन थ्री कनेक्ट कर दिया। तो हम अब हमें क्या करना है, रेड लैंप को ऑन करना है। तो मैं क्या करूंगा, इसके पैरेलल में एक और लेच डाल, डाल के कनेक्ट कर दूंगा आपका एनओ को। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ से एक पैरेलल लेच उठाई इस तरह से, और यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया एनओ, और ये यहाँ से इसके साथ कनेक्ट कर दिया। इसका मैं एड्रेस लिख देता हूँ जीरो से थ्री, क्योंकि पुश बटन थ्री है। थ्री को मैं क्या मान रहा हूँ, इनपुट जीरो से थ्री। अब मानना आपका रेड लैंप ऑफ हो चुका है यहाँ पे, लेकिन जैसे आप पुश बटन थ्री प्रेस करोगे उसका एड्रेस है आई जीरो से थ्री, तो ये एन सी बन जाएगा। सप्लाई आपकी ऐसे जाएगी, ऐसे जाके रेड लैंप को ऑन कर देगी। लीजिए इसका भी एड्रेस मैं लिख देता हूँ पी वी थ्री। ये सारी कंडीशन आपकी बन चुकी हैं। लास्ट में क्या होता है आपका, ये तो आप जानते ही हो, एंड ई एन डी हो गया प्रोग्राम। एक और चीज़ बची है P B four all off. तो इसके लिए क्या करना है, सिंपल, जैसे पी बी थ्री से आपने मोटर ग्रीन लैंप को ऑफ किया था, क्या किया था आपने, एन सी यूज़ किया था। अब ऐसे ही आप एक एन सी यूज़ करते चले जाओ। मान लो आपको इसे ऑफ करना है, यहाँ एक एन सी लगा दो, यहाँ भी एक एन सी लगा दो, यहाँ भी एक एन सी लगा दो। सिमिलरली आप इस जगह भी एक एन सी लगा दीजिए, और सभी का एड्रेस क्या हो जाएगा आपका, पुश बटन फोर के लिए इनपुट जीरो से फोर मान लिया मैंने, इनपुट जीरो से फोर, इनपुट जीरो से फोर, इनपुट जीरो से फोर। तो जैसे ही आप पी बी फोर प्रेस करोगे, ये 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 ये, तो यहाँ से आपका सीधे एन सी क्या बन जाएगा, एन ओ। एन ओ बनते ही आपकी सप्लाई आगे नहीं जा पाएगी, सारे आप ऑफ ऑफ हो जाएंगे। तो यार फ्रेंड्स पूरा प्रोग्राम ड्रॉ कर चुके हैं। हो सकता है आपको थोड़ा इसमें प्रॉब्लम आए बिकॉज थोड़ा टिपिकल था, लेंदी प्रोग्राम था, पर एक बार आप फिर दोबारा कॉन्सेप्ट को पढ़िए, मैं किस तरह से बता रहा हूँ एक एक लाइन, कैसे हमने डबल लैचिंग यूज़ की है। बस याद इतना सा रखना है यार छोटी सी चीज़ को। अगर आपको कोई चीज़ ऑन करनी होती है तो आप उसके सीरीज में कनेक्ट कर दो, सॉरी पैरेलल में। अगर आपको कोई चीज़ ऑन करनी है तो उसके पैरेलल में एनओ लगा के कनेक्ट कर दो। कुछ चीज़ ऑफ करनी है तो उसके सीरीज में कनेक्ट कर दो एनसी के साथ, बस और कुछ नहीं है। और दूसरा कॉन्सेप्ट होल्डिंग आप सीख ही चुके हो, इंटरलॉकिंग भी आप समझ चुके हो प्रीवियस वीडियो में। तो बस एक बार प्रैक्टिस करो प्रोग्राम को, और कोई भी डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.